हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स Realme की तरफ से। एक तो Realme का P1 है जो कि बहुत पॉपुलर फ़ोन है दोस्तों, Realme का ये आपको पंद्रह हज़ार का मिल जाता है। लेकिन Realme ने जो है दोस्तों Realme 13 भी इंडिया के अंदर लॉन्च कर दिया 13 सीरीज़ में। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपेरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको पंद्रह हज़ार में P1 खरीदना चाहिए या फिर अट्ठारह हज़ार में Realme 13। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, दोनों के अंदर क्या क्या खूबियां हैं, क्या क्या कमियां हैं और आपके लिए बढ़िया कौन सा रहेगा। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। Realme 13 के साथ दोस्तों आपको अट्ठारह हज़ार में सबसे पहले मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें सिम इजेक्टर टूल है, फिर कुछ यूजर मैनुअल दिए गए हैं। एक मिल जाता है दोस्तों ट्रांसपेरेंट कवर जिसकी क्वालिटी आपको सिंपल टाइप की मिल जाती है। इसके बाद फ़ोन मिलता है रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। व्हाइट कलर में आपको केबल दी गई है दोस्तों जो कि USB to type C cable है। लेंथ और क्वालिटी केबल की आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों व्हाइट कलर में कुछ इस तरीके के लुक में एक सुपर वुक चार्जर जो कि आपको मिलता है दोस्तों 45 वॉट का सुपर वुक चार्जर। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं Realme 13 के साथ दोस्तों अट्ठारह हज़ार में एटीन थाउजेंड अगर आप खर्च करते हैं तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं। चलिए देखते हैं अगर आप जो है तीन हज़ार रुपये अपने बचा लेते हैं दोस्तों और जो है आप Realme P1 खरीदते हैं तो उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं दोस्तों Realme P1 को अनबॉक्स करते ही सबसे पहले ये मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें सिम इजेक्टर टूल जो है अंदर की तरफ आपको कार्ड में लगा हुआ मिलता है। फिर कुछ यूजर मैनुअल है, एक मिल जाता है दोस्तों कवर ट्रांसपेरेंट, इसके साथ कुछ इस तरीके के लुक में, दोनों के साथ सिंपली कवर मिलते हैं। इसके बाद फोन मिलता है रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। व्हाइट कलर में आपको केबल दी गई है दोस्तों जो कि आपको मिलती है USB to type C cable, same cable मिलती है जैसी उसके साथ दी गई है 13 के साथ वैसी P1 के साथ है। और लास्ट में चार्जर भी बिल्कुल सेम मिलता है इसके साथ, वही 45 वॉट का। तो दोनों में बिल्कुल भी फर्क नहीं है, बॉक्स के कंटेंट्स बिल्कुल डिट्टो एक जैसे दिए गए हैं दोनों के साथ। लेकिन इस चीज़ में P1 थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया इस वजह से बन जाता है दोस्तों क्योंकि तीन हज़ार रुपये आपके बच जाते हैं और आपको बॉक्स के कंटेंट्स Realme 13 की तरह ही दिए गए हैं। चलिए बात करते हैं अब दोस्तों डिज़ाइन में, बॉक्स के कंटेंट्स में तो P1 बढ़िया निकला। बाकी दोस्तों डिज़ाइन के बारे में बात करें तो दोनों स्मार्टफोन्स जो हैं भाई भाई जैसे लगते हैं। कैमरे का मॉड्यूल डिज़ाइन बिल्कुल सेम टाइप का आपको मिल जाता है। थोड़ा सा जो है सर्कल के अंदर आपको जो है ना दोस्तों ये थोड़ा सा डिज़ाइन जो है 13 में डिफरेंट मिलता है। और जो है दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, क्वालिटी सेम टाइप की मिल जाती है, डिज़ाइनिंग भी सेम टाइप की है। तो कलर का सबसे बड़ा फ़र्क है, बाकी तो मतलब ज़्यादातर चीज़ें कैमरे के मॉड्यूल को छोड़कर वो भी अंदर से सेम टाइप का ही है, बस बाहर से आउटलाइन जो आपको देखने को मिलती है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। बाकी दोस्तों डिज़ाइन की सबसे मेन चीज़ है डिज़ाइन की क्वालिटी जो दोनों के अंदर आपको एक जैसे टाइप की दी गई है, प्लास्टिक के टाइप की। तो इस चीज़ को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। बस मैं आपसे ये कहूँगा मतलब कवर तो आप लगाएंगे ही, चाहे इन दोनों में से कोई सा भी खरीदें। तो जो है दोस्तों अगर आपको P1 13 से थोड़ा सा डाउन लग रहा होगा, देखने में कलर 13 का ज़्यादा पसंद आ रहा होगा, तो आप जो है दोस्तों P1 को खरीद के अपने पैसे बचा के कवर खरीद लीजिएगा। और कवर लगाने के बाद तो फ़ोन का क्या ही पता चलेगा कौन सा कलर है कौन सा नहीं, तो वो चीज़ आपको P1 दोस्तों दोनों फ़ोन्स को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों फ़ोन्स में डिस्प्ले किसके अंदर कैसी दी गई है।
इसके अलावा के अंदर ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मिल जाएगी।
बाकी डिज़ाइन में आपको लगा कौन सा अच्छा ये चीज़ कमेंट करके बताइएगा। P1 के अंदर जो है दोस्तों आपको एमोलेड स्क्रीन मिलती है, अब ये चीज़ बहुत बढ़िया है। और 13 के अंदर आपको मिल जाती है दोस्तों एक आईपीएस डिस्प्ले। तो यहाँ पे बिल्कुल उल्टा मिलता है दोस्तों, ज़्यादा रेट में आपको आईपीएस डिस्प्ले दी गई है और कम रेट में एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। तो ये चीज़ बिल्कुल ही उल्टी आपको देखने को मिलती है। कलर्स वगैरह कैसे हैं, डिस्प्ले की ब्राइटनेस कैसे मिलती है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर जो है सेम टाइप का मिल जाता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। ब्राइटनेस जो है ना Realme 13 की मैंने बिल्कुल फुल कर रखी है, लेकिन अभी भी यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि जैसे इसकी ब्राइटनेस डाउन हो रखी है, तो वो चीज़ देखने को मिलती है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है रिफ्रेश रेट जो दिया गया है, स्मूथनेस जो मिलती है वो कैसी मिलती है, चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर दोनों के अंदर। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसी आपको जो है दोस्तों रिफ्रेश रेट की सेटिंग्स देखने को मिलती है। तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले में दिया गया है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। तो जो स्मूथनेस है दोनों फ़ोन्स को यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है दोस्तों वो दोनों के अंदर काफ़ी कमाल का, काफ़ी स्मूथ मिल जाता है, क्योंकि दोनों के अंदर आपको रिफ्रेश रेट काफ़ी हाई दिया गया है। तो ये चीज़ आपको जो है दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया मिलती है, चाहे बात हो Realme 13 की या फिर कम रेट में P1 की। लेकिन P1 ही ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि कम रेट में भी इसमें जब वही रिफ्रेश रेट मिल जाता है तो ज़्यादा पैसा खर्च करने का क्या फ़ायदा। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है डिस्प्ले की क्वालिटी किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। वैसे तो ऑन पेपर तो ज़्यादा बढ़िया P1 के अंदर ये कोई कॉम्पिटिशन ही नहीं है, लेकिन फिर भी रियलिटी में कितना डिफरेंस आपको देखने को मिलता है कलर्स में, ब्राइटनेस में, वो चीज़ मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। दोनों फ़ोन्स की ब्राइटनेस बिल्कुल फुल करके। तो चलिए चलते हैं सेटिंग्स में सबसे पहले, क्योंकि जो है ना 13 की ब्राइटनेस मुझे लो लग रही है, तो यहाँ पे जो है दोस्तों वेरीफाई कर लेते हैं कभी ब्राइटनेस कम हो रखी हो। लेकिन जो है दोस्तों ब्राइटनेस बिल्कुल फुल है। और यहाँ पे अब मैं डिस्प्ले आपको करीब से दिखाता हूँ। ऑटो ब्राइटनेस मोड भी ऑफ कर रखा है दोनों के अंदर मैंने। यहाँ पे दोनों के अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन मिलता है दोस्तों डिस्प्ले के अंदर। और क्या ही अंधेरा आप देख सकते हैं दोस्तों Realme 13 की डिस्प्ले में कितना ज़्यादा जो है दोस्तों इसमें अंधेरा लग रहा है, और इसके अंदर आपको काफ़ी रोशनी मिल जाती है Realme P1 के अंदर। मतलब ज़मीन आसमान का फ़र्क है डिस्प्ले की क्वालिटी में। और रेट को देखा जाए तो दोस्तों 13 महंगा है और P1 सस्ता है, तो बिल्कुल उल्टी जो है दोस्तों मतलब देखने को मिलता है यहाँ पे हमें सीन। तो दोस्तों रेट के हिसाब से डिस्प्ले की क्वालिटी, मतलब क्वालिटी तो ज़्यादा बढ़िया P1 के अंदर ही है, और जो है पैसे भी आपके बच रहे हैं, तो ये चीज़ आपको P1 के अंदर काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। 13 का रेट भी जो है ना मतलब बारह हज़ार तेरह हज़ार ही होता ना तो काफ़ी बढ़िया रहता, क्योंकि जब इससे अच्छा P1 निकल कर आ रहा है दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी में भी, चार्जर भी सेम है इसके साथ, डिज़ाइन भी सेम टाइप का है, तो समझ में नहीं आ रहा इसका रेट किस बात का ज़्यादा है 13 का। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है मैं यहाँ पे भी कलर्स वगैरह भी दिखा देता हूँ। तो कलर्स वगैरह भी आपको दोनों के अंदर जो है P1 में ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलते हैं, ब्राइटनेस का काफ़ी बड़ा फ़र्क है, बस 13 जो है ना थोड़ा सा साइज़ में ज़्यादा बड़ा है, लेकिन उसका क्या करना है, क्वालिटी इंपॉर्टेंट है। लेफ्ट साइड से देखेंगे यहाँ पे प्लेन डिज़ाइन मिलता है, कुछ नहीं दिया गया। नीचे की तरफ आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। P1 में सिम स्लॉट नीचे मिलता है, 13 में ऊपर की तरफ है। दो सिम कार्ड फाइव जी के आप लगा सकते हैं। राइट साइड से आप देखेंगे दोस्तों वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों P1 में मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर, और 13 में दिया गया है साइड में पावर के बटन के अंदर। तो इस चीज़ में भी उल्टा ही मिलता है दोस्तों, कम पैसों में आपको जो है मतलब फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले में मिल रहा है। ऊपर से देखेंगे दोनों में stereo speakers, noise cancellation mic दिया गया है, तो ये चीज़ इस तरीके से देखने को मिलती है।
दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों छः जी बी रैम दी गई है, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की देखने को मिलती है। तो ये चीज़ में भी जो है दोस्तों दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। इस चीज़ के अंदर भी आपको मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता पैसा ज़्यादा खर्च करने का। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है एंड्रॉइड का फोर्टीन वर्जन मिल जाता है। ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसी दी गई है, तो ये चीज़ भी आपको दोनों में सेम मिलती है। यहाँ पे भी डिस्प्ले की क्वालिटी का फ़र्क देखिए कितना निकल कर आ रहा है। पी वन की डिस्प्ले कितनी चमक रही है, कलर्स वगैरह। बाकी दोनों के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच के आसपास बैटरी मिल जाती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। और जो है दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है प्रोसेसर जो मिलता है, कैमरा जो मिलता है फिफ्टी एम पी मिलता है दोस्तों। इन मेन कैमरा परफॉर्मेंस मुझे पी वन की भी काफ़ी एवरेज लगती है परफॉर्मेंस कैमरे की। थर्टीन के अंदर भी रेट के हिसाब से नॉर्मल टाइप का ही आपको मिलता है। मैं आपसे कहूँगा अगर आपका है ना बजट इतना पंद्रह हज़ार से अट्ठारह हज़ार तक, तो इस बजट में तो बहुत सारे स्मार्टफोन्स हैं, बहुत ज़्यादा प्रीमियम, ज़्यादा बढ़िया कैमरे को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स मुझे नॉर्मल टाइप के लगते हैं। मैं आपसे यही कहूँगा आप दूसरे स्मार्टफोन ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको जो है थर्टीन में दिया गया है मीडियाटेक का Dimensity sixty three hundred, P one में मिलता है मीडियाटेक का Dimensity seven zero five zero. तो प्रोसेसर भी पी वन में ज़्यादा बढ़िया मिलता है, यही स्पीड के लिए ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों इन दोनों फोन्स में।
तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोनों के अंदर मिलती हैं।
गेमिंग के पर्पज से ये स्मार्टफोन ज़्यादा कमाल का मिल जाता है, प्रोसेसर भी ज़्यादा बढ़िया है, रेट भी कम है।
तो इन दोनों फ़ोन्स के कंपैरिजन में दोस्तों जो क्लियर विनर है पी।
वन है, इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है, डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है। तीसरा इसके अंदर आपको जो है दोस्तों रैम और स्टोरेज सही दी गई है, और जो है दोस्तों बैटरी चार्जर भी सेम टाइप के मिल जाते हैं। प्रोसेसर आपको वैसे ही मतलब और ज़्यादा बढ़िया मिलता है थर्टीन से, और डिज़ाइन को लेकर ये वैसे ही आपको मिल जाता है थर्टीन के तरीके से, क्वालिटी सेम टाइप की है। तो परफॉर्मेंस में डिस्प्ले की क्वालिटी में तो ये और ज़्यादा ऊपर ही है दोस्तों, और रेट भी कम है और बैटरी चार्जर भी वैसे ही मिल जाते हैं। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स में क्लियर विनर है Realme P1। पता नहीं थर्टीन की प्राइसिंग कैसे ज़्यादा है, पी वन जब आपको जो है सेम ब्रांड के अंदर और भी सस्ता मिल जाता है, क्वालिटी में ज़्यादा ऊपर, तो दोस्तों पी वन ही ज़्यादा बढ़िया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दोनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।